हेलो मेरे प्यारे प्यारे और छोटे छोटे दोस्तों I welcome you all on my YouTube channel Sumit Education ओके, so आज के वीडियो में हम जानेंगे या फिर बात करेंगे या फिर एक गेम कहलेंगे Living and Non-Living Things के बारे में अच्छा, तो Living Things होती क्या है Living Things, in short मैं आपको चल्टिली बताती हूँ जिन में जान होती है जान होती है अनि जहान होती है मतलब कि जिन में लाइफ होती है ठीक है, हम बोलता है न कि हमारा जीवन तो वैसे ही हमारी जान तो जिन जिन चीजों में जान होती है वो होती है Living Things और जिन में जान नहीं होती है वो होती है Non-Living Things जैसे hut, chill, aeroplane, boat and living में हम plant, birds and elephant, okay so जितनी भी चीज़े हमारे around में हैं वो या तो living होंगी या तो non-living होंगी ठीक है जैसे कि living things, living things में people हो गए, animals हो गए, plants हो गए और non-living things में या तो वो nature ने हमें दिये होंगे जैसे हमारा cloud, हमारा sun, earth और man-made में जो कि हमारे या तो engineers ने दिये होंगे या तो हमारे दादाजी लोगों ने दिये होंगे या तो हमने खुद बनाए होंगे जैसे हमाई books, हमाई copy, हमारी notebook, हमारा apple tower, हमारे घर यह सब चीज़े हमारी man-made non-living things होती है अच्छा तो एक question आता है कि कैसे कैसे पता करें की कोई चीज living है non-living है अच्छा तो उसके लिए एक हम game खेलते हैं हम एक test लेंगे हर एक चीज़ का जो आपके आसपास है उसका एक test लेंगे अगर वो test में pass होते हैं तो वो living things होंगे और अगर वो test में किसी एक में भी fail होते हैं तो वो non-living things होंगे तो test start करें बहुत आसान सा test है तो पहला test है कि हमारी body जो होती है जो living things की body होती है, वो कैसी होती है, वो एक well organized body होती है, means उसमें cell से बनी बहुत सारी, अगर आप अपने body को देखे तो बहुत सार उसमें organs है, eyes है, हमारा mouth है, हमारे kidney है, हमारा liver है, हमारे lungs है, जिससे हम सांस लेते हैं, तो ये सब चीजे हैं और उन से बना एक पूरा हमारा सर हमारे पूरी body है, तो ऐसी ही एक body होगी, हमारे dog की body होती है, हमारे cow की body होती है, हमारे elephant की body होती है, हमारे plant में भी एक body होती है, जैसे कि उसमें trunk होगा, leaves होगी, पूरी well organized body, तो पहला test है कि body well organized होगी, हमने तो पास कर लिया, हमारे dog ने भी पास कर लिया, और हमारे plant ने भ होती है that means they needs food and food or nutrition for preparing for performing various activities like playing games like is cheering okay dancing etc. तो हम तो खाना भी खाते हैं हमारे dog भी खाना खाता है और हमारा plant क्या खाता है okay यह आंब बताएंगे हमारा plant क्या खाता है लेकिन वो भी खाता है तो हमने वो भी test पास कर लिए तो ठीक है second test हो गया third test होगा respiration that means they respire or they breathe in and out okay so हम तो सांस अभी ले भी रहे हैं just focus on your breathe and out okay so breathe in and breathe out हमारा dog भी करता है उसने भी test pass कर लिया हमारे plant भी करते हैं जब हमारी हावा चलती है हमें पता चलता है कि वो breathe in and breathe out ऐसे ही वो खाना भी बना रहे होते हैं तो breathe in and breathe out करते हैं ओके तो आप ज़रूर बताना comment section में वो क्या खाते हैं next they grow they grow means हम grow करते हैं ठीक है जैसे हम पहले एक छोट्टू से kit थे मम्मी के थोड़ा सा बड़े हुए फिर थोड़ा सा बड़े हुए और फिर हम बड़े हो गए like me मैं तो ये बन गई और आप अभी ये होंगे है ना ऐसे से एग रहता है एग से chicken निकलता है chicken से फिर क्या बनता है हमारा hen okay so ये chicks निकलते हैं फिर उसके बाद ये बनते हैं hens ऐसे ही हमारा plant एक छोट ऐसा बीज रहता है चोट ऐसा सीड हम क्या करते हैं वहां अर्थ में ऐसे दबाते हैं फिर बड़ा सा plant बनता है या फिर ट्री बन जाता है बहुत बड़ा सा तो ये grow करते हैं next step is responsiveness their body responds to external activities okay okay suppose I pinch a sweet on your body okay needle okay तो आप क्या करेंगे आउच जहां पर आपको pinch होगा या फिर injection तो हम सब को याद होगा ठीक है तो हम कैसे करते हैं आउच या फिर हम रोने लगते हैं या फिर हमें बहुत ऐसे गरम-गरम सा कुछ touch हो जाता है तो हम हाथ दूरी कर लेते हैं है ना ऐसे ही plant भी प्लांट किसके लिए रिस्पॉंस करते हैं लाइट के लिए रिस्पॉंस करते हैं आपने रात में देखें उनके birds flowers बंद हो जाते हैं और मौनिंग में वो जैसी light मिलती है वो open हो जाते हैं अगर नहीं देखा तो ज़रूर देखना बहुत मज़ा आता है और एक non-touch non-touch plant भी होता है किसने किसने पता किया है उसके बारे में उसके बारे में पता करना तो ये क्या होता है हमारी body जो है वो external things को response करती है ठीक है तो वो होता है responsiveness fifth test हो गया responsiveness और हमने qualify कर लिया okay now six test है movement movement that means they move they will move, they will play, they will laugh, see here ये हस रहे है, ये यहाँ से वहाँ खेलेंगे and dog को भी देखो ऐसी plant भी जब हवा चलती है तो कैसे वो जूमते हैं यहाँ से वहाँ ऐसे ऐसे तो वो क्या होता है कि वो move करते हैं, तो हमने six test भी pass कर लिया, next test है reproduce that means कि they will reproduce they will produce a new baby okay, so हमाई ममा ने हमें produce किया, ऐसी cow की ममा ने cow के बच्चे को produce किया सेम जो bird होती है वो एक को produce करती है, फिर उसे एक नया bird निकलता है, हमारी kitten ने भी एक नया baby produce किया हुआ है हमाई cat ने एक kitten produce किया और plant से एक seed produce किया और seed से क्या बनेगा, एक नया एक last test बचता है, that is figs lifespan, that means they will die after some time, अच्छा कभी आप अपने पापा से पूछना, उनकी क्या दादा जी है, या फिर आपके दादा जी की दादा जी है, वो कहां गई, आपके दादा जी की दादी कहां गई, या फिर हमारे जो dog है उसकी दादी कहां गई, उसकी दादा कहां गई, that means कि वो एक time के बाद उनकी death हो जाती है, same plant, plant पहले grow करेगा और फिर एक time बाद उसकी death हो जाएगी, हमारे cat भी उसकी भी death हो जाती है, तो that means they will die after some time they have a fixed lifespan, okay तो हम जल्दी एक बार देख लेते हैं अपना test कौन कौन ने pass किया हमने तो test pass कर लिया, अब हम यह देखते हैं कि इन में से किसने, हमने pass किया, हमारे plant ने pass किया हमारे bird ने pass किया हमारे elephant ने भी pass किया, इसके पास भी सारी body है, उसका वो खाना भी खाता है, वो move भी करता है, वो touch response भी करेगा, जब उसको कोई मारेगा तो भी मारता है न, तो यह response हो गया वो अपने जैसे छोटे-छोटे नंदू भी पैदा करता है तो यह सारी क्या होगी, और वो breathe in and breathe out भी करता है तो यह सारे test इन्होंने pass किले, that means they are living things, okay, now, अब क्या हमाई हर्ट खाती है नहीं, वो तो पहला ही test fail होगी, okay, तो यह बिलकुल non-living things, ऐसी हमारी जो chair है, chair ना तो अपने जैसे chair पैदा करती है, और नहीं वो खाना खाती है तो वो भी fail होगी, फिर aeroplane भी, वो भी अपने आप move नहीं करती हम उसको move करवाते हैं, हमाई बोड भी ऐसी, वो खाना नहीं खाती वो अपने ऐसे बोड पैदा नहीं करती है ना, तो यह सब fail, that means they are non-living things, okay, तो अब मुझे तो लग रहे कि आपको समझ में जरूर आया होगा और अब next वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि human body कैसी होते है, जिन आर्गन का भी हमने देखा ना, कि उनकी वज़े से grow करता है, हम उसके बारे में बताऊंगी, okay, तब तक के लिए thank you